Hello everyone and welcome to DSGuruji. इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीटीईटी और बीएसटीसी से जुड़े आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस वीडियो में लेकर आए हैं इंडियन ज्योग्राफी से जुड़े प्रश्न। भारत का भूगोल, भारत का भूगोल या भूगोल ज्योग्राफी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आप किसी भी एग्जाम को उठा के देख लो, भले यूपीएससी का एग्जाम हो या सबसे निचला एग्जाम हो, पीटीईटी बीएसटीसी वगैरह के एग्जाम्स हो, कोई सा भी एग्जाम हो, हर एग्जाम के लिए ज्योग्राफी एक ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक है जिससे प्रश्न हमेशा बनते हैं और इसी से जुड़े प्रश्न यहाँ पर लेकर आए हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भारत का क्षेत्रफल लगभग है। भारत के क्षेत्रफल की अगर बात करें तो वो है बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अब यहाँ पर अपने को ऐसा तो नहीं दिया हुआ है कि बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ऐसे नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर दिया हुआ है बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर। तो यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन है अपना वो सही हो जाएगा। भारत का वह भाग जो तीन तरफ से जल से घिरा होता है कहते हैं। भारत का वह भाग जो तीन तरफ से घिरा हुआ है जल से, चारों तरफ से भी नहीं घिरा हुआ है, दो तरफ से भी नहीं घिरा हुआ है, लेकिन तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, तो इसे अपन कहते हैं प्रायद्वीप। भारत भी अपना भारत जो देश है वो भी एक प्रायद्वीप है, क्योंकि इसके पूर्व में बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है और दक्षिण में हिंद महासागर है। और भारत के दक्षिण में हिंद महासागर है और ये हिंद महासागर के नाम पर ही, अपने हिंदुस्तान के नाम पर ही हिंद महासागर का नाम हिंद महासागर रखा गया है। ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। सेकंड ऑप्शन इसमें अपना सही हो जाएगा। भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है? भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। सेकंड ऑप्शन इसमें सही होगा। भारत के लगभग मध्य में से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा। भारत है अपना, इंडिया है, इंडिया का मैप पर देखते हैं तो भारत के सबसे मध्य में से एक रेखा गुजरती है जिसको अपन कहते हैं कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से जुड़ी है? भारत की अगर स्थलीय सीमा की बात की जाए तो ये स्थलीय सीमा जुड़ी है सात देशों से। भारत के सात पड़ोसी देश हैं जिनके नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं। भारत की स्थलीय सीमा निम्न में से कौन से देशों से जुड़ी हुई है? भारत की स्थलीय सीमा जिन देशों से जुड़ी हुई है वो है श्रीलंका व मालदीव से।
पाक जल संधि किन देशों के बीच स्थित है? पाक जल संधि जो स्थित है ये स्थित है भारत एवं श्रीलंका के बीच, जिसे पाक जल डमरू मध्य भी कहा जाता है। प्रशासनिक दृष्टि से देश में कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश हैं? प्रशासनिक दृष्टि से अगर बात की जाए तो 29 स्टेट्स अपने इंडिया में है। सबसे लास्ट में जो स्टेट बना था वो था तेलंगाना, और सात केंद्र शासित प्रदेश है जिनको अपन यूनियन टेरिटरीज बोलते हैं, तो ये यहाँ पर भारत में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। इससे पहले मध्य प्रदेश था, लेकिन इससे छत्तीसगढ़ अलग हो गया और मध्य प्रदेश क्या है क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटा हो गया, लेकिन राजस्थान जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। और जनसंख्या की अगर बात की जाए राजस्थान की तो ये भारत में सातवां स्थान रखता है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से तो बड़ा है, लेकिन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है गोवा। यहाँ पर गोवा है और यहाँ पर केवल दो डिस्ट्रिक्ट्स पाई जाती है गोवा में। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहते हैं? हिमालय का सबसे दक्षिणी भाग, हिमालय जो है अपने भारत की बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला का काम करती है हिमालय भारत में। और हिमालय को जो है फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। अगर भौगोलिक रूप से देखा जाए तो हिमालय को चार भागों में अपन बांट सकते हैं। चार भाग है, एक तो शिवालिक है, शिवालिक है, इसके अलावा है शिवालिक, लघु, वृहद और ट्रांस। इसको क्षेत्रीय आधार पर चार भागों में बांटते हैं, शिवालिक, लघु, वृहद और ट्रांस। अब देखिए इसका दक्षिणी भाग जो है वो कहलाता है शिवालिक। शिवालिक जो है हिमालय का दक्षिणी भाग है, इसे अपन बाह्य हिमालय भी कहते हैं और उप हिमालय भी इसे कहा जाता है। और अगर हिमाद्री की बात की जाए तो हिमाद्री जो है ये वृहद हिमालय को कहा जाता है। ये जो है थर्ड पार्ट होता है और ये जो है सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है और सबसे उत्तरी पर्वत श्रृंखला है हिमालय की। हिमाचल हिमालय, हिमालय का जो लघु पार्ट है उसे हिमाचल हिमालय कहते हैं, जो मध्य हिमालय है। तो ये हुई बात, दक्षिणी हिमालय जो है वो है शिवालिक हिमालय। हिमाद्री कहा जाता है, हिमाद्री का भी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया, जो वृहद हिमालय है, जो हिमालय का उत्तरी पार्ट है उसको अपन कहते हैं हिमाद्री हिमालय। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? भारत की सबसे प्राचीन कहो या पुरानी कहो तो भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है अरावली।
जो राजस्थान में जल विभाजक का कार्य करती है। तो ध्यान रखिएगा आप, अरावली पर्वत श्रृंखला प्रायद्वीपीय पठार की आकृति है। जो अपना राजस्थान, अपना भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है ये त्रिभुजाकार रूप में अपने भारत में फैला हुआ है, तो इसकी आकृति त्रिभुजाकार हुई। इसके बाद अपना अगला प्रश्न है, भारत के प्रमुख पर्वत श्रृंखलाएं हैं। अब देखिए भारत के प्रमुख पर्वत श्रृंखलाओं की अगर बात करें तो हिमालय पर्वत श्रृंखला बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट रखती है और ये जो है नवीनतम पर्वत श्रेणी है। और अरावली पर्वत श्रृंखला ये भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी है। और इसके अलावा है विंध्य एवं सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, ये भी भारत में एक महत्वपूर्ण भाग रखती है। तो ये तीनों ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं भारत की है, तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन अपना इसमें करेक्ट हो जाएगा। सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों अभी थोड़ी ही देर पहले अपन ने एक प्रश्न पढ़ा था, प्रायद्वीपीय पठार की आकृति क्या है। तो प्रायद्वीपीय पठार की आकृति है त्रिभुजाकार। तो ये प्रश्न भी प्रायद्वीपीय पठार से जुड़ा हुआ ही है, ये प्रायद्वीपीय पठार से अलग प्रश्न नहीं है। सह्याद्री कहो, सह्याद्री को अन्य नाम से जाना जाता है पश्चिमी घाट। एक्चुअली पश्चिमी घाट को ही सह्याद्री कहते हैं और जो पश्चिमी घाट है ये प्रायद्वीपीय पठार का ही एक हिस्सा है। अब प्रायद्वीपीय पठार की बात करें तो इसमें मालवा का पठार आ गया, मालवा के पठार के अलावा इसमें आ गया अरावली पर्वत श्रेणी इसमें आ जाती है, बुंदेलखंड का पठार इसमें आता है, बघेलखंड का पठार इसमें आता है, विंध्यन उच्च भूमि इसमें आती है, छोटा नागपुर का पठार आता है जो खनिजों की दृष्टि से एकदम समृद्ध क्षेत्र है, दक्कन का पठार इसमें आता है, कर्नाटक या मैसूर का पठार आता है, पश्चिमी घाट इसमें आता है, पूर्वी घाट आता है और शिलोंग का पठार आता है। ये सारे ही प्रायद्वीपीय पठार के एक महत्वपूर्ण भाग है। जो भारत का फिजिकल, फिजिकल ज्योग्राफी अगर अपन पढ़ेंगे तो उसमें ये आएगा, तो ये एक महत्वपूर्ण पार्ट है। और सह्याद्री जो है ये पश्चिमी घाट के नाम से इसको जाना जाता है। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन से हैं? दोस्तों भारत में दो प्रमुख द्वीप समूह हैं, एक तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और एक है लक्षद्वीप समूह। तब अंडमान निकोबार द्वीप समूह तो स्थित है बंगाल की खाड़ी की जो द्वीप है ये उसमें स्थित है, लेकिन जो लक्षद्वीप है ये स्थित है अरब सागर में। तो सेकंड ऑप्शन अपना इस प्रश्न में सही हो जाएगा। बंगाल की खाड़ी में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन से हैं? बंगाल की खाड़ी में जो स्थित है वो है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। हिमालय पर्वत श्रृंखला का विस्तार है। हिमालय पर्वत श्रृंखला जो है इसका विस्तार है सिंधु से ब्रह्मपुत्र नदी तक इस पर्वत श्रृंखला का विस्तार है। हिमालय पर्वत श्रृंखला का विस्तार कितने किलोमीटर्स है? इसका विस्तार है 2500 किलोमीटर्स इसका विस्तार है। बृहद हिमालय पर्वत की औसत ऊंचाई, बृहद हिमालय वही है जिसको अपन हिमाद्री हिमालय कहते हैं, तो इसकी जो औसत ऊंचाई है वो है 6000 मीटर्स इसकी औसत ऊंचाई है, जिसको अपन बृहद हिमालय के नाम से जानते हैं, इसकी औसत ऊंचाई 6000 मीटर से। निम्न में से कौन सा लघु हिमालय के ढलानों में स्थित है? तो वो है दून। देहरादून जो है इन ये जो है लघु हिमालय के ढलानों में स्थित नहीं है। इसके अलावा मसूरी है, शिमला है, गुलमर्ग है, ये सब जो है लघु हिमालय में जो ढलान है उसमें स्थित है। अब देखिए ये देहरादून जो है ये किस में स्थित है? तो जो देहरादून है ये स्थित है शिवालिक हिमालय में। यहाँ पर क्या होता है, एक तो समतल विस्तृत घाटियां हैं जिनको अपन पूर्व में तो द्वार कहते हैं और पश्चिम में इनको कहा जाता है दून। तो ये देहरादून जो है ये शिवालिक हिमालय का पार्ट है, लघु हिमालय का पार्ट नहीं है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि देहरादून कौन से हिमालय का पार्ट है, तो ये शिवालिक का पार्ट है। दोनों ही बातें ध्यान रखनी है। और इसमें मसूरी, शिमला, गुलमर्ग आदि इसमें शामिल है। इसके बाद आता है निम्न में से कौन सा लघु हिमालय में स्थित है। अब इनमें से जो लघु हिमालय में स्थित है वो है रानीखेत, ये भी लघु हिमालय में स्थित है। इसके बाद है शिवालिक श्रेणी की औसत ऊंचाई कितनी है। शिवालिक श्रेणी की अगर बात की जाए तो इसकी औसत ऊंचाई है 900 टू 1200 मीटर्स, 900 से 1200 मीटर इसकी कुल लंबाई है। देहरादून व हरिद्वार किस श्रेणी में स्थित है? अब देहरादून की अगर बात करें तो जो समतल घाटियां पाई जाती है शिवालिक श्रेणी में, तो दून तो इनको कहा जाता है पश्चिमी भाग में, तो ये शिवालिक के पश्चिमी भाग में स्थित है देहरादून, तो इसलिए इसको देहरादून कहा जाता है। अब हरिद्वार जो है द्वार इनको पूर्वी भाग में कहा जाता है, तो हरिद्वार भी इसी में स्थित है, तो ये आ जाएगा शिवालिक श्रेणी में। निम्न में से कौन सी श्रेणी पंजाब हिमालय में स्थित नहीं है? वो श्रेणी जो पंजाब हिमालय में स्थित नहीं है, तो अब यहाँ पर आया है अपना नया नाम पंजाब हिमालय। अब एक बात मैं आपको बताऊं, अपन ने जो पहले मैंने आपको बताया था भौगोलिक वितरण हिमालय का, शिवालिक हिमालय, लघु हिमालय, बृहद हिमालय और ट्रांस हिमालय, ये था भौगोलिक वितरण। अब प्रादेशिक वितरण भी इसका किया गया है, प्रादेशिक वर्गीकरण हिमालय का किया गया है, जिसके फोर पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। एक तो पंजाब हिमालय, एक कुमायूं हिमालय, एक नेपाल हिमालय और एक असम हिमालय। फोर पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। याद रखिएगा, पंजाब, कुमायूं, नेपाल और असम। अब पंजाब हिमालय में जो श्रेणी स्थित नहीं है वो है नंदा देवी पर्वत श्रेणी। ये पंजाब हिमालय का पार्ट नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा लद्दाख इसका पार्ट है, पीर पंजाल इसका पार्ट है और जास्कर भी इसका पार्ट है, लेकिन नंदा देवी इसका पार्ट नहीं है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद अपना अगला जो प्रश्न है वो है माना व नीति दर्रे किस श्रेणी में स्थित है। माना व नीति दर्रे जो है ये जिस श्रेणी में स्थित है ये श्रेणी है कुमायूं हिमालय। और जो नंदा देवी पर्वत श्रेणी है ये भी कुमालय हिमालय का ही, कुमायूं हिमालय का ही पार्ट है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, नंदा देवी भी कुमायूं हिमालय का पार्ट है और माना वो नीति दर्रे भी कुमायूं हिमालय का पार्ट है। धौलागिरी पर्वत श्रेणी स्थित है। धौलागिरी पर्वत चोटी जो है ये नेपाल हिमालय में स्थित है। बुर्जिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? बुर्जिला दर्रा जो है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। अनाईमुदी पर्वत शिखर स्थित है। अनाईमुदी पर्वत शिखर जो है ये अन्नामलाई की पहाड़ियों में पाया जाता है। दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है अनाईमुडी। महान हिमालय की संरचनात्मक विशेषता है तो इसमें रिवर्स भ्रंश पाए जाते हैं। इनको सुमेलित करना है अपने को। इधर पर्वत श्रृंखलाएं दी हुई है, इधर इनके सर्वोच्च शिखर दिए हुए हैं। अब ये बातें आपको ध्यान रखनी है और ऐसा प्रश्न, दो ऐसे प्रश्न आते हैं जिनमें अपने को सुमेलित करना होता है किसी भी एग्जाम में। सतपुड़ा, मैकाल श्रेणी, पूर्वी घाट और हरिश्चंद्र श्रेणी, ये यहाँ पर दिया हुआ है। तो सतपुड़ा जो है इसकी सबसे सर्वोच्च शिखर है धूपगढ़। मैकाल श्रेणी जो है इसका सर्वोच्च शिखर जो है वो है अमरकंटक। इसके बाद है पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है महेंद्रगिरी और हरिश्चंद्र श्रेणी का है धूपगढ़। तो यहाँ पर जो है हरिश्चंद्र श्रेणी का धूपगढ़ नहीं है, हरिश्चंद्र श्रेणी का है कालसुबाई। तो यहाँ पर जो है अपना सी बी डी ए ये बनेगा और यहाँ पर अपना थर्ड ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस नदी के डेल्टाई मैदान को दक्षिणी भारत का धान्यागार कहा जाता है? अब ये जो पार्ट है डेल्टाई मैदान कहो या नदियों का पार्ट कहो, ये जो है भारत के अपवाह तंत्र में आपको पढ़ने को मिलेगा। और भारत का जो भौतिक विभाग है, भौतिक फिजिकल ज्योग्राफी अपन जो पढ़ेंगे उसमें ये सब कुछ आपको मिलेगा। ये ज्योग्राफी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट्स है और इसमें से क्वेश्चन अवश्य बनते हैं। तो अगर अपन बात करें भारत के किस नदी के डेल्टाई भाग को भारत का दक्षिणी भारत का धान्यागार कहा जाता है, तो ये कहा जाता है कावेरी नदी के डेल्टाई भाग को। अब भारत की जो नदी प्रणाली है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक तो है हिमालय से निकलने वाली नदियां और दूसरी है प्रायद्वीप से निकलने वाली नदियां। अब हिमालय से जो नदियां निकलती है इसमें आती है गंगा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र। ये तीनों नदियां हिमालय से निकलती है, गंगा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र। अब प्रायद्वीपीय भारत से जो निकलने वाली नदियां हैं इसको भी दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक तो है पश्चिमी घाट से जिनका उद्गम होता है, ये भी प्रायद्वीपीय का भाग है, और एक है विंध्यन श्रेणी से जिनका उद्गम होता है, ये भी इसी में शामिल है। अब जो पश्चिमी घाट से निकलती है उसमें है कृष्णा, गोदावरी, कावेरी नदियां। तो ये जो कावेरी नदी है ये भाग है पश्चिमी घाट से इसका उद्गम होता है और इस नदी के डेल्टाई मैदान को दक्षिणी भारत का धान्यागार कहा जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, थर्ड ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। मालाबार तट का उदाहरण है, तो ये उन्न मस्जिद तट का उदाहरण है। माउंट आबू निर्मित है, माउंट आबू निर्मित है बलुआ पत्थर से। कुड़प्पा क्रम में प्रमुख चट्टानें हैं।
कुड़प्पा कर्म में प्रमुख चट्टान है क्वार्टजाइट, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर की। निम्नांकित में से कौन सा समुद्र तट पूर्णतया उन्मज्जित है? तो वो है गुजरात। सिपकिला प्रसिद्ध पर्वतीय दर्रा है, ये प्रसिद्ध पर्वतीय दर्रा है हिमाचल प्रदेश का। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, जम्मू पहाड़ियां, मिकिर पहाड़ियां, जास्कर पर्वत श्रृंखला। उपरोक्त युग्मों में से किन किन में सौ वर्षा सौ सेंटीमीटर से अधिक होती है? तो वर्षा सौ सेंटीमीटर से अधिक होती है मिकिर पहाड़ियों में। हिमालय दर्रा सिपकिला निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किस एक में व्यवस्थित है? तो ये व्यवस्थित है सतलज घाटी में। निम्नलिखित जिलों में से किस एक में पूर्वी घाटों का शीर्षतम बिंदु अवस्थित है? तो ये अवस्थित है विशाखापट्टनम में। भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में देश के प्राचीनतम शैल समूह पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं कर्नाटक में। निम्नलिखित देशों में से किस एक में बरेल पर्वत श्रृंखला अवस्थित है? ये पर्वत श्रृंखला अवस्थित है भारत में। तो दोस्तों ये थे इंडियन ज्योग्राफी का जो फिजिकल पार्ट है उससे जुड़े प्रश्न। अभी इंडियन ज्योग्राफी के फिजिकल पार्ट के प्रश्न खत्म नहीं हुए हैं, कल भी इसका वीडियो हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। इस वीडियो में इतना ही, बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें। And thank you so much, thanks for watching.